नमस्कार दोस्तों तो इस वीडियो के अंदर हम देखने वाले हैं कंडेंसर वाटर साइकिल से जुड़े पार्ट्स, उसके कनेक्शंस, क्योंकि इस वीडियो को बनाने का मकसद ये था जितने भी पार्ट्स हैं इसमें चिलर, पंप और कूलिंग टावर बहुत ज़्यादा नज़दीक लगे हुए हैं, क्योंकि और बिल्डिंग्स में जो कूलिंग टावर होते हैं वो बहुत दूरी पर लगे रहते हैं, उनके पाइप कनेक्शन बहुत ज़्यादा लंबे होते हैं, जिस वजह से उनको समझा पाना बहुत ज़्यादा मुश्किल हो जाता है। तो इस वीडियो में आप आसानी से कंडेंसर वाटर साइकिल को समझ पाएंगे। तो सामने हंड्रेड टी आर का चिलर है, तो यहाँ पर अगर आप देखेंगे ये ग्रीन कलर की जो पाइपलाइन है इससे कंडेंसर में पानी इंटर होता है। यहाँ पर आप देख पाएंगे ये इनलेट का कनेक्शन है और ये कॉमन लाइन है, यानी कि जो दूसरे चिलर्स हैं जैसे कि ये सामने आप देख पा रहे हैं, इनमें भी इसी कॉलम कॉमन लाइन से आपका पानी जा रहा है कंडेंसर के अंदर, जैसे कि इस कंडेंसर में इंटर कर रहा है। तो ये पानी आता कहाँ से है? तो ये कनेक्शन कनेक्टर रहता है आपके pumps के थ्रू, जो आपके condenser pump होते हैं, जैसे आप सामने देख पा रहे हैं यहाँ पर तीन चार condenser pump है, तो इस pumps के थ्रू इंटर करता है पानी आपके कंडेंसर के अंदर। दूसरी तरफ आपकी होती है आउटलेट। आपको पता है कंडेंसर में एक होती है इनलेट और दूसरी होती है आउटलेट। तो पंप में पानी कहाँ से आता है? तो पंप में जो पानी आता है वो आता है आपका कूलिंग टावर्स के थ्रू। आप ये कनेक्शन देख पा रहे हैं, ये आ रहा है आपका कूलिंग टावर से होता हुआ आपके pumps में इंटर करता है, और पंप से जो पानी है वो आपका जाता है कंडेंसर के अंदर। ये आपको मैंने अभी दिखा दिया है। तो कंडेंसर आपको पता है ये शेल एंड ट्यूब टाइप का कंडेंसर है, इसके ऊपर मैं काफ़ी ज़्यादा डिटेल में वीडियो डाल रखी है, अगर आप देखना चाहेंगे तो मेरे चैनल पर आपको मिल जाएगी। तो दूसरी तरफ आपकी ये आउटलेट है, कंडेंसर से जब वाटर बाहर निकलता है तो उसको इस पाइपलाइन के थ्रू जाना होता है। यहाँ पर एक बैलेंसिंग वाल लगा हुआ है, यहाँ पर एक फ्लो स्विच है। तो इस पाइपलाइन के थ्रू जो कंडेंसर से पानी निकलेगा वो बाहर की तरफ निकलेगा और वो जाएगा आपके कूलिंग टावर में, आउट लिखा हुआ है इसमें। तो आपको पता है कंडेंसर का वर्क क्या होता है, वो जो इसके अंदर रेफ्रिजरेंट होता है अपनी हीट को ट्रांसफ़र कर देता है वाटर में, और वाटर गर्म होके कहाँ जाता है आपके कूलिंग टावर की तरफ। तो आपने देख लिया कनेक्शन, पंप और पंप से कनेक्शन रहता है कंडेंसर के अंदर इनलेट वाला पानी आता है और इनलेट से जाता है इस पाइपलाइन के थ्रू, आपने जो आप सामने देख पा रहे हैं इस पाइपलाइन के थ्रू कूलिंग टावर की तरफ। आप ये सामने कूलिंग टावर देख पा रहे हैं दो, तो इस कूलिंग टावर में आपका पानी जाता है कंडेंसर से निकल कर। कंडेंसर से जब पानी निकलता है वो बहुत ज़्यादा गर्म हो चुका होता है और उसको पानी को ठंडा करने के लिए इस पाइपलाइन के थ्रू भेजा जाता है आपके कूलिंग टावर की तरफ। आप ये सामने देख पा रहे हैं। तो ये कनेक्शन जो है आपका कंडेंसर से बाहर आ रहा है और यहाँ से होता हुआ आप सामने देखेंगे इस कूलिंग टावर में जहाँ पर बैलेंसिंग वाल लगा हुआ है वहाँ पर जाता है, और यही कनेक्शन आगे भी गया है। ये कॉमन लाइन है क्योंकि दो कूलिंग टावर हैं, तो इसी लाइन को आगे बढ़ाते हुए कॉमन लाइन को इस कूलिंग टावर में भेज दिया गया है। जैसे कि आप देख पा रहे हैं सामने जो बैलेंसिंग वाल लगा है ये पानी इंटर है, कूलिंग टावर में जो पानी जाता है वो इंट्रेंस है उसकी, और उसके बगल में जो दूसरा पाइप है उसकी आउटलेट है। जैसे कि आप ये सामने देख पा रहे हैं ये उसकी आउटलेट है।
यहाँ पर एक स्ट्रेनर लगा है जो कि गंदगी को रोक के रखता है और यही पानी आगे पंप की तरफ जाएगा। तो ये कनेक्शन आप देख पा रहे हैं। तो चिलर के कंडेंसर से पानी जाता है कूलिंग टावर की तरफ, कूलिंग टावर से पंप में आता है, पंप वापस उसे कंडेंसर में भेजता है और कंडेंसर से वापस पानी जाता है आपके कूलिंग टावर में। तो इस तरीके से आपकी कंडेंसर वॉटर साइकिल कंप्लीट हो जाती है।